हिंदुस्तानी लड़के पर पाकिस्तानी भावी हो गई फिदा बिना पासपोर्ट वीजा के आ गई दिल्ली हकीका जान योपे पुलिस हिल गई चार बच्चों के साथ करने जा रही थी शादी तभी आ गया कहानी में नया ट्विस्ट इससे पहले भागते योगी के पुलिस ने घेर लिया सीमा हैदर अपना घर बेचकर भारत आई पुलिस ने हकड़ी लगाई लेकिन असली सत जानकर खुद योगी भी टेंशन में आ गए पुलिस के साथ खड़ी समयला का नाम सीमा गुलाम हैदर है अपनी मुहबत के लिए अमीर घर की पाकिस्तानी लड़की सीमा पार करके बिना बीजा और पासपोर्ट के पाकिस्तान से भारत आ गई है ये कहानी शारुखान की फिल्म वीरजारा की तरह है फर्क सिर्फ इतना है शारुखान को पाकिस्तानी लड़की से प्यार हुआ था और इस प्रेम कहानी में इस लड़की को हिंदुस्तानी लड़के से प्यार हुआ है एक कहावत है खेल खेल में प्यार हो गया ऐसा ही प्यार पाकिस्तानी भावी को पबजी खेलते खेलते हिंदुस्तानी लड़के से हुआ ये प्यार इतना भैंकर वाला है कि सीमा हैदर पाकिस्तान से अपने चार बच्चों के साथ भारत आ गई प्रेमी के साथ शादी करने की त्यारी हो रही थी लेकिन तबी खबर योगी आदितनाद के पास पहुँच गई इसके बाद वो सबसे बड़ा खुलासा हुआ जिसके बारे में जानकर पुलिस और खुफिय अजिंसियों की भी नीद उड़ गई खुद अजी डोबाल ने मोर्चा समाल लिया है और आईबी से लिकार रो तक एक्ट्यू हो गई है सीमा हैदर का पाकिस्तानी आर्मी से क्या कनेक्शन है उससे पहले पूरी कहानी आपको बताते हैं क्या किर चार बच्चों वाली 35 साल की पाकिस्तानी भावी को कैसे भारत के सचिन से प्यार हुआ और कैसे भारत आई उसे बीच पति हैदर कमाने के लिए दुबई गया और इदर सीमा पबजी गेम खिलने लगी खेल खेल में यूपी के नोड़ा में रहने वाले सचिन से बात शुड़ हुई और प्यार हो गया इसके बाद नेपाल के रास्ते सीमा नोड़ा आ गए सीमा हैदर पिछले करीब 20 साल से अपने प्रेमी के साथ नोड़ा में रह रही थी इसके बाद अपने प्रेमी के साथ कानूनी रूप से शादी करने के लिए वकील के पास मोची थी वकील को शक हुआ तो उसने पुलिस को जानकारी दे दी इसके बाद योगी आदितनात के पुलिस ने बिना देर किये हरियाना से दोनों को पकल लिया सीमा हैदर का कहना है कि मैं मर जाओंगी लेकिन अब वापस पाकिस्तान नहीं जाओंगी लेकिन इसी बीच ऐसा एक खुलासा हुआ जिसके बाद से सुरक्ष एजंसिया और योगी आदितनात की भी टेंशन बढ़ गे सीमा हैदर एक अमीर पाकिस्तानी परिवार की बहु है भाई पाकिस्तानी फाउज में ऐसे में भारती सुरक्ष एजंसियों को इस बात का शक है कि प्यार के नम पर कहीं सीमा हैदर पाकिस्तानी जासूस तो नहीं इस प्रेम कहानी ने शारुख खान की 2004 में आई फिल्म वीर जारा की याद दिला दी है जिस तरह से शारुख खान को पाकिस्तान में जेल हो जाती है उसी तरह से सीमा हैदर को हिंदुस्तान की जेल में बंद कर दिया गया है सुरक्षर एजेंसिया पूछ ताच कर रही है सीमा हैदर के प्रेमी सचीन ने बताया है हमारी मुलकात पबजी गेम पर हुई इसके बाद ये नेपाल आई थी और 10 मार्च को हम दोनों नेपाल में मिले थे नेपाल में मिलने के बाद हम दोनों कुछ दिन वहाँ पर रहे और इसके बाद ये पाकिस्तान वापस चली गए थी इसके बाद वो अब भारत आई है और हम दोनों इधर उधर घूम रहे थे इसके बाद पुलिस ने हमें पकड़ लिया हमारी सरकार से बस यही मांग है कि हम दोनों की शादी करा दी जाए मामला पाकिस्तान से जुला है इसलिए सुरक्षर एजेंसिया भी पूरे मामले में फूग फूग कर पैर रख रहे है लेकिन अगर सीमा हैदर जांच में निदोश भी पाई जाती है तो बिना पासपोर्ट और विजा के भारत में आने की वज़े से सजा हो सकती है वैसे आपको क्या लगता है अगर जांच में निदोश पाई जाती है तो क्या सीमा और सचिन की शादी करा देनी चाहिए आपकी क्या राहे कमेंट बॉक्स पर लिकर आप जरू बताईगा दराशित के लिए प्लू रिपोर्ट